Hello everyone, welcome you all once again to our channel Fun Techni Training. Guys, अगर आप चार्टिंग को यूज कर रहे होंगे स्टॉक स्कैनिंग के लिए, आज जो फीचर्स मैंने बताने वाला हूं, आप में से काफ़ी सारा ट्रेडर ये पूछा कि कस्टम इंडिकेटर कैसे बनाएं, और दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि स्पेसिफिक टाइम में अगर आपको सिग्नल चाहिए, जैसे कि अगर आपको 10 बजे के बाद ही अलर्ट चाहिए एंड 2 बजे से पहले ही अलर्ट चाहिए, तो उस स्पेसिफिक टाइम पे ही अगर कुछ सिग्नल बनता है तभी हमें अलर्ट मिले, बाकी कोई अलर्ट अगर नहीं चाहिए। तो हर एक स्कैनर के लिए, हर एक सेटअप के लिए किस तरीके से स्पेसिफिक टाइम को हम डिसाइड करें। तो वीडियो को स्टार्टिंग से पूरा एंड तक देखना विदाउट स्किपिंग। सबसे पहले हम कस्टम इंडिकेटर को किस तरीके से बनाएंगे मैं वो आपको दिखाता हूँ। बॉडी हो या फिर जैसे कि मैं कई बार यूज करता हूँ ग्रीन कैंडल हो या फिर रेड कैंडल हो, लेकिन उसका बॉडी को कैसे बनाएं। देखो ये चार्टिंग का प्रीमियम फीचर है, मैं यहाँ पे प्रीमियम में क्लिक करूंगा। प्रीमियम में क्लिक करने के बाद आपको कस्टम इंडिकेटर पे क्लिक करना है और कस्टम इंडिकेटर के नीचे वाला अगर आप क्लिक करोगे वहां पे क्रिएट ए न्यू इंडिकेटर आपको दिखाएगा। तो यहाँ पे आपका इंडिकेटर बना सकते हो और उसको स्कैन भी कर सकते हो। तो मैं आपको दो इंडिकेटर बताऊंगा, पहले बॉडी को कैसे बनाना है वो बताऊंगा, यानी कि ग्रीन कैंडल हो या फिर रेड कैंडल हो, ये मैं काफ़ी बार यूज करता हूँ तो ये मेरे लिए you know बहुत ही यूजफुल है। और उसी के साथ साथ स्पेसिफिक टाइम के लिए भी एक इंडिकेटर बनाएंगे। तो सबसे पहले अगर आपको बॉडी बनाना चाहिए, देखो कैंडल का बॉडी किस तरीके से बनता है, जो ऊपर रहेगा उससे माइनस करेंगे हम जो लिस्ट वैल्यू है, तो बॉडी का वैल्यू आएगा हमें। ग्रेटेस्ट फंक्शन यूज करेंगे हम, greatest of open and close, greatest से हम माइनस करेंगे list of open and close current candle का, और इसको हम बॉडी, तो यहाँ पे सी बॉडी में सी बॉडी लिख दो, कैंडल बॉडी, ताकि आपको समझ में आए। इस तरीके से आप प्रीमियम में क्लिक करके क्रिएट न्यू इंडिकेटर पे जाओगे तो आप बना सकते हो। तो आप कभी भी स्कैनर आपको बना रहे हो, जैसे कि क्या हो गया कि शूटिंग स्टार हो गया या फिर हैमर हो गया, बॉडी से कोई ग्रीन हो रेड हो कोई चलता है, ठीक है, लेकिन बॉडी का 2 टाइम्स या फिर 3 टाइम्स आपका क्या होना चाहिए, वीक होना चाहिए। तो सी बॉडी ही आप you know use करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका बॉडी ही स्कैन हो जाएगा, यानी कि वो स्टॉक का बॉडी को स्कैन कर देगा। तो मैं ये सी बॉडी के नाम पे सेव कर रहा हूँ, कैंडल का बॉडी, आप किसी भी नाम पे सेव कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप कैंडल का बॉडी को स्कैन कर सकते हैं। And there is many other things आप कस्टम इंडिकेटर के द्वारा बनाया जा सकता है। तो ये हो गया कि कस्टम इंडिकेटर कैसे बनाएं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से स्पेसिफिक टाइम पे अगर आपको सिग्नल चाहिए उसको किस तरीके से स्कैन करें। तो अभी हम एक स्कैनर बनाएंगे और स्पेसिफिक टाइम पे किस तरीके से हम स्कैन करना है वो सीखेंगे। लेट सपोज रिलायंस, तो रिलायंस का ये 5 मिनट का टाइम फ्रेम में ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। अभी देखो रिलायंस क्या हुआ, ये ब्रेकआउट दे रहा है, लेकिन कब दे रहा है ब्रेकआउट? प्रीवियस डे को ये इस कैंडल ने ब्रेकआउट दे रहा है जो कि ऑलरेडी 2 बज गया है। तो उसके बाद मोमेंटम करने के लिए उसके पास वक्त नहीं है, है ना। तो इस केसेस में हमें इसको अवॉइड करना है। लेट सपोज टीसीएस, टीसीएस भी ब्रेकआउट दिया, लेकिन कब ब्रेकआउट दिया, ये 12:55 पे ब्रेकआउट दिया, ठीक है। लेट सपोज ये हमें चाहिए, लेकिन रिलायंस नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी क्या है कि वक्त है। वैसे आप डिसाइड कर सकते हो कि अगर आपको 12 बजे के बाद ही अलर्ट नहीं चाहिए, ओके, मैं आपको किस तरीके से मैं यूज़ करता हूँ मैं बता देता हूँ, और आप ऑटोमेटिकली आप 12 बजे के बाद 1 बजे के बाद उसको स्कैन कर सकते हो। ना सिर्फ ब्रेकआउट के लिए, मैं तो ये एग्जांपल के लिए ब्रेकआउट ले रहा हूँ। आपका जो भी सिग्नल है स्पेसिफिक टाइम पे कैसे आएगा वो कंप्लीट आपको समझ में आ जाएगा। वैसे इसका हाई यहाँ पे है, ये ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ठीक है, रिलायंस का ब्रेकआउट हुआ था। तो क्या करना पड़ेगा, मैं यहाँ पे लेट सपोज फ्यूचर में ही जो स्टॉक फ्यूचर में ही ट्रेड होते हैं वही देखो, जब हम फ्यूचर सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे फ्यूचर का वैल्यू को वो स्कैन नहीं करता है किसी भी स्टॉक का, वो कैश का स्टॉक को ही स्कैनिंग करता है। तो आप कभी भी कंफ्यूज मत होना कि ये फ्यूचर का मतलब तो ये फ्यूचर का प्राइस ही लेगा, नहीं। यहाँ पे हम फ्यूचर सिलेक्ट करने से जितने भी सारे स्टॉक इक्विटी में फ्यूचर में ट्रेड होते हैं ना, वही सारे स्टॉक स्कैन होके आएंगे। तो ये कैश का वैल्यू को ही स्कैन करेगा, फ्यूचर का नहीं। तो जनरली क्या होता है, कैश के वैल्यू के साथ साथ भी फ्यूचर का मूवमेंट होता है ना, तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ कैश का ही स्कैनिंग होगा। Now latest close crossed above previous day high, one day को हाई, और इसको मैं पाँच मिनट कर लेता हूँ, वन डे को high. Latest close greater than one day को high and previous close less than one day को हाई। तो बराबर हमें मालूम हो जाएगा जब भी, भी क्रॉस करेगा, फिर सेव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये कोई you know specific scanner नहीं है। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टाइमिंग किस तरीके से आपको चाहिए, यानी कि किसी पर्टिकुलर टाइम पे किस तरीके से स्कैन करना चाहिए वही सिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पे क्या करना है कि लेट सपोज हमें पहला पंद्रह मिनट हमें नहीं चाहिए, नाइन फिफ्टीन से लेकर नाइन थर्टी कोई भी कैंडल ब्रेकआउट दे रहा है, लेट सपोज वो हमें नहीं चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, देखो मैं फिफ्टीन एम, ये कस्टम इंडिकेटर, जैसे कि मैंने आपको पहले भी ये कस्टम इंडिकेटर बताया था, उसी तरीके से एक मैंने कस्टम इंडिकेटर बनाया है जिसका नाम है फिफ्टीन एम। ये नाम है सिर्फ, ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम नहीं है, फिफ्टीन एम। मैं आपको दिखा देता हूँ ये कस्टम इंडिकेटर क्या है। जिस तरीके से मैंने कैंडल का बॉडी बनाया था उसी तरीके से कैंडल का open, high, low, close and volume को मिला के मुझे एक वैल्यू चाहिए। किसी भी स्टॉक का हो सकता है ये जो हाई बन रहा है ना, ये हो सकता है कि थ्रू आउट द डे किसी एक का हाई इस हाई से मैच हो जाए या फिर इस लो से मैच हो जाए, ठीक है, ये हो सकता है, या फिर वॉल्यूम भी मैच हो जाए, लेकिन हर एक कैंडल का open plus high plus low plus close plus volume एक यूनिक नंबर देता है, वो कभी भी दूसरे के साथ मैच नहीं होगा, किसी भी कैंडल के साथ मैच नहीं होगा। ये कस्टम इंडिकेटर बना लीजिएगा जिसमें open, high, low, close plus volume होगा। ओके, तो क्या करना है, पंद्रह मिनट का अगर हमें नहीं चाहिए तो यहाँ पे क्या लिखो कि current candle fifteen M is not equals to first candle fifteen M, यानी कि करंट कैंडल का जो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है ना, वो पहला पंद्रह मिनट तो नहीं होना चाहिए। देखो अगर आपका नाइन ट्वेंटी में अगर ब्रेकआउट हो रहा है, लेट सपोज नाइन ट्वेंटी को इस हाई को ब्रेकआउट कर रहा है, या फिर मैं रिलायंस का दिखा रहा था तो रिलायंस का ओपन करता हूँ। लेट सपोज ये हाई, इस हाई को ये वाला ही सेकंड कैंडल ही क्रॉस कर रहा है, लेट सपोज, तो उस टाइम पे ये वाला पांच मिनट का open high low close ये वाला भी ओपन हाई लो क्लोज, यानी कि 15 मिनट का पहला कैंडल ही होगा ना, यानी कि ये वाला जो सेकंड कैंडल है वो पहला 15 मिनट के अंदर ही आता है। फर्स्ट कैंडल का जो open high low close volume होगा, ये वाला जो सेकंड कैंडल है ना वो भी पहला 15 मिनट कैंडल पे ही आता है और ये करंट 15 मिनट कैंडल है, तो दोनों का सेम होगा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, नॉट इक्वल्स टू सेम नहीं होना चाहिए, यानी कि करंट कैंडल फर्स्ट कैंडल नहीं होना चाहिए। तो डेफिनेटली हमें जो अलर्ट देगा वो 15 मिनट के बाद देगा, यानी कि 9:30 के बाद देगा। ओके, अभी मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ इसको। तो यहाँ पे ब्रेकआउट आफ्टर 9:30 के नाम पे सेव कर देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए आप देखोगे यहाँ से गैप है ना, 9:30 के बाद जो स्टॉक ब्रेकआउट हो रहे वही आ रहा है। हर एक दिन 9:30 के बाद ही आएगा आपको सिग्नल। ये कौन सा 9:30, 9:15 से लेकर 9:30 आपको नहीं दिखाएगा। उसी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, लेट सपोज आप 2 बजे के बाद स्टॉक नहीं चाहिए तो आपको क्या करना है, अभी 2 बजे के बाद का जो स्टॉक्स है, मैं अभी यहाँ पे आप 4 आवर कर लेता हूँ। 4 आवर करने से आपको क्या समझ में आ रहा है, ये पहला जो 4 आवर है कहाँ से कहाँ तक, 9:15 से 10:15, 11:15, 12:15, 1:15, यानी कि 4 आवर्स ये यहाँ पे हो जाता है 4 आवर्स 1:15 तक। अभी आपको 2 बजे तक स्कैन करना है, 2 बजे के बाद वाला नहीं है। तो क्या करना है यहाँ पे, ये वाला, ये वाला फीचर्स मैं काफ़ी बार यूज करता हूँ। ये मेरे हर एक स्पेसिफिकली इंट्राडे स्कैनर के लिए मुझे स्पेसिफिक टाइम चाहिए, अननेसेसरी अलर्ट मुझे नहीं चाहिए, इसीलिए मैं यूज करता हूँ। तो आप में से काफ़ी सारे ट्रेडर्स को ये जरूरत है, इसलिए मैं आपको पूरा सिखा रहा हूँ। ये एनी का फ्यूचर यूज करो, यहाँ पे 15M लिखो इक्वल्स टू 15M और यहाँ पे 4 आवर्स लिखो और इसको फर्स्ट कैंडल करो, यानी कि फर्स्ट कैंडल का 4 hour equals to current 4 hour. Let suppose ये अगर 10 बजे भी क्रॉस करेगा तो वो जो उसका जो टोटल वैल्यू होगा वो पहला कैंडल का टोटल वैल्यू होगा उस टाइम पे। तो इसीलिए पहला कैंडल का क्या 15 एम मतलब open high low close value जो होगा वो करंट कैंडल का ही होगा। तो 12 बजे, 1 बजे, 1:15 तक कहीं पे भी ब्रेकआउट हो आपको आएगा, लेकिन हमने ऑलरेडी कंफर्म किया है कि 9:30 तक तो नहीं चाहिए, तो 9:30 के बाद ही आएगा। उसी तरह अभी 1:15 तक हमने कवर किया, तो रिमेनिंग के लिए आपको क्या करना है, अभी इसको टाइमिंग को अभी इसको 30 मिनट्स कर देंगे। ये वाला ऑलरेडी हमने 4 आवर्स जो है ना, 4 आवर्स ऑलरेडी हमने 4 आवर्स जो किया है तो 1:15 तक तो कवर कर रहा है। अभी 1:15 से लेकर 1:45 देखेंगे। ये वाला जो कैंडल है हाफ एन आवर का, ये 1:15 से लेकर 1:45 का कैंडल को कवर कर रहा है। ये डे का कौन सा कैंडल है, यहाँ से लेकर अगर हम देखते हैं तो ये डे का 13:15 से लेकर 13:45, तो ये नाइन्थ कैंडल है, ठीक है। तो नाइन्थ कैंडल होना चाहिए। यहाँ पे क्या लिखो, इसको कॉपी करो, टाइम फ्रेम में ninth candle, ninth candle 30 minutes equals to 30 minutes current candle. तो ये वन 15 तक कंप्लीट करेगा और ये 145 तक कंप्लीट करेगा। बाकी रिमेनिंग 15 मिनट के लिए 15 मिनट टाइम फ्रेम कर लो और 145 का कैंडल कहाँ पे, ये वाला, क्योंकि ये 145 से लेकर 2 बजे तक कवर करेगा। तो क्या करना है यहाँ पे, ये वाला कितना कौन सा नंबर कैंडल है यहाँ से मार्क कर लो यहाँ तक, ये 19 नंबर का कैंडल है, 18 बार दिखा रहा है तो 19 नंबर का कैंडल है ये। तो क्या करना है यहाँ पे फिर से कॉपी करके यहाँ पे 15 मिनट टाइम सिलेक्ट कर लो, इसको भी 15 मिनट कर लो और इसको 19 कर दो। अगर आपने 19 कर दिया, आप यहाँ पे देखोगे आपको सिर्फ और सिर्फ 2 बजे के बाद तक ही ब्रेकआउट देखेंगे। ब्रेकआउट करो या फिर कोई भी स्कैनिंग करो, उसके बाद वाला एम्प्टी रहेगा और 9:30 के पहले वाला भी एम्प्टी रहेगा। इसी तरीके से अगर आपको 1:15 तक चाहिए तो भी आप यहाँ पे स्कैन कर सकते हो। देखो ये अभी ये 115 तक लिमिट हो गया, 115 मतलब ये 110 मतलब 110 से लेकर 115। ओके, तो अननेसेसरी जो सिग्नल्स होता है हम इसको अवॉइड कर सकते हैं और शांति से बैठ सकते हैं। टाइम फ्रेम के रिगार्डिंग स्पेसिफिक आपका स्कैनर पे आप, आप सिर्फ और सिर्फ क्या करो, इसको कॉपी करो और वहाँ पे पेस्ट कर दो। ये मैं शेयर कर दूंगा आपके साथ ताकि आप इसको कॉपी कर लो। ये कोई ब्रेकआउट स्ट्रैटेजी नहीं है, आपको ये एक एग्जांपल मैं बता रहा हूँ कि किस तरीके से स्पेसिफिक टाइम पे आपको स्कैनिंग करना है, क्योंकि इसमें कस्टम इंडिकेटर की जरूरत होगी, इसलिए मैं आपको पहले कस्टम इंडिकेटर कैसे बनाना है वो बता दिया। ओके, बहुत ही यूजफुल फीचर है। आप अगर आपको एक और चीज है, अगर आपको क्रिएट अलर्ट करते हो यहाँ, अगर मेरे को ब्रेकआउट जैसे ही आ रहा है उसी टाइम पे अलर्ट चाहिए तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे 1 मिनट में सिलेक्ट करूंगा, या फिर 5 मिनट के कैंडल क्लोज होने के बाद अगर मुझे अलर्ट चाहिए तो मैं यहाँ पे करूंगा। आप में से कई बार आपने पूछा होगा कि आपको अलर्ट क्यों नहीं आता है। यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे पॉज नहीं करोगे, पॉज करोगे तो एक दिन आएगा, नेक्स्ट दिन से फिर ये नहीं आएगा, ये पॉज हो जाएगा, इसलिए कंटिन्यू में रखो। अगर आप चार्टिंग का वेब हुक यूज कर रहे होंगे तो आप यहाँ पे उसका लिंक पेस्ट कर सकते हो और इसको सेव अलर्ट कर सकते हो। मैं ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया भी हूँ, how to connect web hook with Telegram. जैसे कि टेलीग्राम पे आपको इमीडिएटली नोटिफिकेशन आ जाएगा कहीं पे भी हमारा स्ट्रैटेजी मैच हो रहा है। ओके, तो आप यहाँ पे अपना लिंक पेस्ट कर सकते हो और सेव कर सकते हो। यहाँ पे हमेशा कंटिन्यू रखो ताकि कंटिन्यू अलर्ट दे। अगर आप पॉज कर दोगे तो एक दिन के लिए देगा, उसके बाद नहीं देगा। तो आज क्या क्या चीज़ें हम डिस्कशन किए, अभी लास्ट में जो डिस्कशन किए कि अलर्ट क्यों नहीं आता, यहाँ पे अगर पॉज कर दोगे तो नहीं आएगा। एंड रिमेनिंग यहाँ पे दूसरा कस्टम इंडिकेटर कैसे बनाना है वो हमने सीखा, ठीक है, हमने कैंडल का बॉडी को कैसे तरीके से बनाना है वो सीखा। बाद में ये वाला open high low close plus volume को एक यूनिक नंबर किस तरीके से स्कैन करें और किस तरीके से कस्टम इंडिकेटर बनाए वो सीखा। और उसी के साथ साथ स्पेसिफिक टाइम पे किस तरीके से स्कैन करना बहुत ही यूजफुल फीचर्स है और इसको थोड़ा हमें मॉडिफाई करके इस तरीके से बनाना है। एंड इसके अलावा अगर आपको कुछ स्पेसिफिक queries है जिस तरीके से आप मुझे कमेंट में पूछते हो, डेफिनेटली कमेंट में जरूर बताना। Okay guys, so this is it in this video, thank you so much.
Damn. Uh.